वित्तमंत्री अरुण जेटली ने आम बजट 2017-18 में देश के आमजन को कई तरह की सहूलियतें देने के साथ साथ महिलाओं को भी जवर्दस्त सोगातें दी हैं सबका साथ और सबका विकास की तर्ज पर काम करते हुए ग्रामीन आधारभूत धांचे में सुधार के साथ साथ महिला और बाल विकास से जुड़े क्षेत्रों पर विशेश जूर दिया गिया है आम बजट में महिलाओं के लिए किये गए प्रावधानों पर हमारे समवाद दाता ओपी यादव ने बात की जुन-जुनू से लोगसभा सांसद और महिला हितों की प्रमुख पैरुकार वभाजपानेत्री संतोष एहलावज से आम बजट 2017-18 में बीत मंतरी अरुन जेटली ने ग्रामिर विकास के साथ महिलाओं की सामाजिक सुर्ख साक्परवी भी सेज़ ध्यान दिया महिलाओं को दी गई सोगातों से बहुत से में महिलाओं को किस तरह फायदा होगा इस बार इन बात करने के लिए हमारे साथ मुझूदे लोग स्वासांसत संतोष हैलावजी मैडम 14 लाक आंगनमाडी के अंदर है 500 करोड रुपे दिये गए हैं महिला सक्ति के अंदरों के लिए किस तरह बहुष में इस केंद्रों से और इस तरह की सवलियोतों से फायदा होगा महिलाओं को देखे महिला पुरुष के बराबर दरजा रखती है अपना बलकि मैं कहूंगी विशेश दरजा होता है उसका ग्रस्ति या समाज की गाड़ी के दो पईयों में से एक महिला होती है और महिला अगर आर्थिक रूप से सबल है और सामाजिक सरोकारों में भी वो बढ़ चड़ कर हिस्सा लेती है तो प्रगति दुगनी हो जाती है हमारे वित्मंत्री ने जो अभी बजट रखा है खुशी की बात यह है कि महिलाओं का विशेश ध्यान रखा है ना केवल सुरक्षा का बलकि आर्थिक रूप से वह सबल होकर आर्थिक रूप से सक्षम होकर समाज की उन्नती में अपना योगदान कैसे दे उसके लिए वो काफी अच्छी संख्या में है और पूरू में जो बजट था इस विभाग को उससे लगबग दुगना बजट करके दिया है मनरेगा में पहले जो बजट था 48,000 क्रोड रूपे भी बढ़ा है कहिन कहीं महिलाओं इसमें अधिक लेबर हैं तो इससे महिलाओं किस तरह सम काम निपटाने के बाद मनरेगा में भी अगर काम करती है तो एडिशनल आय उनके पास होती है और सो दिन का काम करने के बाद जो जो उनको श्रविक काड मिलेंगे वह बहुत बड़ी मदद उनके लिए करेंगे घरबती महिलाओं को बात करें च्छाजार रुपई महिलाओ को दिये जाएंगे प्रग्रेंट होने के दो रहां आर्थिक इस्तिका इबार ऐसी आजाती है कि महिलाओं गरीब होती है तो इससे कितना उनको एक सामाजिक सुरक्षा और एक स्वाब लंबी तोर पर देखा जाए तो उनकी सुरक्षा में किस तरह मदद मिलेगी जो वित् नहीं पी पाती है अब अगर चैजार रुपे गर्वती महिला के खाते में जमा होंगे तो वो गरबाउस्ता के दोरान अपना और अपने शिशू का ध्यान रख पाएगी एक रोर लोगों को लिए मकान भी अपने होंगे अपनी च्छत देने का सरकार वादा कर रही इससे क आप गाउं में जाएंगे तो बहुत सारे कच्छे घर आपको दिखाई देंगे ऐसे में अगर पक्की छत मिलती है प्रदानमंत्री आवास रुजना के तहद किसी महिला का घर पक्का हो जाता है उसके घर में सोचाले बन जाता है उसकी रसोई पक्की हो जाती है तो निशि करोड़ रुपए सरकार ने अलोकोट किये हैं पस पालन दूग दूद पादन बढ़ाओ देंगे इससे महिलाओं की आर्तिक इस्तिति में काई इसुदार होगा तो क्या कहेंगे और सारी महिलाएं खेती के साथ साथ एडिशनल आई के लिए पशोपालन करती है डेरी उद् सभाव दिखाई देगा तकरीबन डेड़ लाग उप स्वास्ते केंद्रों को वैलनेस केंद्रों में सरकार तबदील करेगी कहने कहीं जो गाओं के लोग हैं उनके स्वास्ते के साथ खुसहाली लाने के सरकार काम करी इससे किस तरह का परिवरतना आएगा निश्यत तोर प एक स्वास्ते के प्रती जगरती की वहावना आएगी महिला और बाल्व कल्यान के लिए 84,632 करोड रुपे आवंटित किये गए हैं कहीं महिलाओं कोशल मंद बनाना हुनर मंद बनाना बहुत सारी कारी करम इसमें होंगी तो किस तरह महिलाएं इसमें स्वावलम भी बनेग और ना केवल सीख रही हैं बलकि अपना छोटा-छोटा उद्ध्योग दंदा स्थापित करके अन्य बहनों को जोड़के वो काम भी कर रही हैं और आर्थिक रूप से सबल भी बन रही है जिनका मानना है कि आम बज़र 2017-18 में किन सरकार ने सबका साथ और सबका विकास की तर्ज़ पर काम करते हुए ने केवल महिलाओं को सामाजी सुरक्षा दिये बलकि आर्थिक मदद कर उन्हें स्वावलम भी बनाने का काम भी किया है केमरापन बिसा कि साथ ओपी अदो दिल्ली नूद दिल्ली